Hello student, this is Ram from Studytech Academy. आज हम आपको Class 9 Hindi संचय बुक में से चैप्टर नंबर वन जिसका नाम है gillu, उसके आपको NCERT के Questions समझाएंगे। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। सोन जूही में लगी पीली कली को देख लेखिका के मन में कौन से विचार उमड़ने लगे? स्टूडेंट्स, ये जो चैप्टर है इसकी लेखिका है mahadevi verma और क्वेश्चन में पूछा गया है सोन जूही में लगी पीली कली। सोन जूही जो है वो एक पौधा है जूही का और इसमें एक कली लगी है जो पीले रंग की है और लेखिका ने जब उसे देखा तो उसके मन में कौन से विचार उमड़ने लगे। तो इसका उत्तर बहुत ही आसान है। इसका आंसर, सोन जूही में लगी पीली कली को देखकर लेखिका के मन में छोटे से जीव गिलहरी की याद आ गई, क्योंकि जब उन्हें गिलहरी मिली थी तो वो इसी सोन जूही के पौधे में पीली कली लगी थी और वो गिलहरी उसी पीली कली के पीछे ही छुपी थी और जिसे वह gillu कहती थी। तो बहुत ही आसान उत्तर है इसका, इस तरह से लिखना है। अब प्रश्न दो पे आते हैं, क्वेश्चन टू पे। पाठ के आधार पर कौवे को एक साथ समर्पित, समर्पित और अनादरित प्राणी क्यों कहा गया है? और इसका उत्तर इस तरह से है, कौवे को समादरित प्राणी इसलिए कहा गया है क्योंकि वह छत पर बैठकर अपनी आवाज़ से प्रियजनों की आने की सूचना देता है। स्टूडेंट, जब भी आप ये देखते हैं कि कौवा छत पर बैठ के आवाज़ निकाल रहे हैं तो इसका मतलब तो यही होता है कि शायद हमारे घर पर हमारा कोई प्रिय मित्र या कोई परिजन, सगा संबंधी हमारे घर पर आने ही वाला है, तो हमें ऐसा लगता है कि वो कि हमारे प्रियजनों की आने की सूचना देता है। तो इसी वजह से कौवे को समांतरित यानी कि समान जो है वो देने वाला प्राणी कहा गया है। और पितृ पक्ष में जब श्राद्ध हो जाते हैं हमारे जो पूर्वज हैं उनके में लोग इसे आदर से बुलाकर भोजन देते हैं। तो श्राद्ध जब होता है तो उसके बाद कौवे को, कुत्ते को और गाय को भोजन दिया जाता है और आदर सहित। तो इसी आदर के साथ आ, इसी आदर के साथ उसे समादरित कहा गया है क्योंकि हम कौवे को आदर भी देते हैं। और इसे अनादरित इसलिए कहा गया है क्योंकि इसकी आवाज़ बहुत ही कड़वी होती है। तो इसका उत्तर इस तरह से आप लिख सकते हैं। अब आते हैं अगले प्रश्न पे, प्रश्न नंबर तीन। गिलहरी के घायल बच्चे का उपचार किस प्रकार किया गया? स्टूडेंट, गिलहरी का बच्चा जो था वो पौधे से गिर गया था और उसके बाद उसे चोट लगी, तो उसका उपचार लेखिका ने किस तरह से किया? तो लेखिका गिलहरी के घायल बच्चे को उठाकर अपने कमरे में ले आई। अब घायल बच्चे को उठाया और अपने कमरे में ले आई। उसका घाव पहले रुई से पहुंचा और उस पर पेंसिलिन दवा लगाई।
फिर उसके मुंह में दूध डालने की कोशिश की, परंतु उसका मुंह खोल नहीं सका। कई घंटे के बाद, कई घंटे के उपचार के बाद उसने एक बूंद पानी पिया और तीन दिन के बाद उसने आंखें खोली और धीरे धीरे वह स्वस्थ हो गया। तो इस तरह से इसका उत्तर लिखना है। अब प्रश्न चार है, गिल्लू को मुक्त कराने की आवश्यकता क्यों समझी गई और उसकी उसके लिए लेखिका ने क्या किया? इसका उत्तर इस तरह से लिखें, बाहर की गिलहरियां खिड़की के पास की जाली में बैठकर चिक चिक किया करती थी। उन्हें देखकर गिल्लू उनके पास आकर बैठ जाता था। उसको इस तरह बाहर निकलते हुए देखकर लेखिका ने उसे मुक्त करना आवश्यक समझा, क्योंकि उसका मन जो था और अपनी जो दूसरी गिलहरियाँ थी उनके साथ वो खेलना चाहता था और कोई भी तो बंदिश में नहीं रहना चाहता है और स्वतंत्र होना चाहता था। तो लेखिका को लगा कि वो मुक्त होना चाहता है, तो इसी चीज़ को देखते हुए, क्योंकि वो बाहर जो खेल रही थी गिलहरियाँ उन्हें वो अक्सर देखा करता था, तो इसी वजह से लेखिका ने इसे मुक्त करना आवश्यक समझा। तो लेखिका ने खिड़की की डाली का एक कोना खोल दिया, थोड़ी सी खिड़की को खोल दिया और जिससे गिल्लू बाहर जा सके। तो इसका उत्तर इस तरह से आप दे सकते हैं। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर। लेखिका का ध्यान आकर्षित करने के लिए गिल्लू क्या करता था? अब गिल्लू को लेखिका का ध्यान कैसे आकर्षित करता था? जब भी महादेवी वर्मा लेखिका जो है वो जब भी लिखने बैठती थी, खाना खाने बैठती थी, तो उनका ध्यान वो इस तरह से आकर्षित करता था। लेखिका का ध्यान आकर्षित करने के लिए गिल्लू उनके पैरों के पास आकर खेलता और फिर सर से, फिर पैरों के पास आके खेलता रहता था और फिर अचानक से पर्दे पर चढ़ जाता था, फिर तेज़ी से उतरता, पहले पर्दे पर चढ़ जाता तेज़ी से सर से और फिर तेज़ी से नीचे उतर जाता था। वह इसी तरह भाग दौड़ता रहता था लेखिका के आसपास और जब तक लेखिका उसे पकड़ने के लिए उठ ना जाती। तो लेखिका का ध्यान, जब आप कोई गिलहरी आपके आसपास चक्कर काटे या पर्दे पे चढ़ जाए तो आप अपना काम नहीं कर सकते, तो आपका ध्यान उस पर जाएगा ही। तो इसी वजह से वो अपना काम नहीं कर पाती थी, क्योंकि उनका ध्यान, लेखिका का ध्यान गिल्लू पर जाता था और इसी इसीलिए कहा कि लेखिका को इसी वजह से ही लेखिका का ध्यान गिल्लू की तरफ आकर्षित होता था और तब तक उसे पकड़ने के लिए नहीं उठ जाती थी। तो इसका उत्तर इस तरह से आप दे सकते हैं। गिल्लू किन अर्थों में परिचारिका की भूमिका निभा रहा था? परिचारिका मतलब होता है सेविका। लेखिका की अस्वस्थता, यानी जब लेखिका बीमार हो गई, उनका मोटर एक्सीडेंट हो गया था तो वो बीमार हो गई थी, तो अस्वस्थता में गिल्लू उनके सिरहाने बैठ जाता था, उनके पास बैठ जाता था और अपने नन्हे पंजों से उनके बालों को सहलाता था। जैसे कि कोई एक सेविका है तो वह हमारी मदद करती है, तो ऐसे ही गिल्लू भी उनके बालों को सहलाता था अपने पंजों से। तो इस प्रकार वह सच्चे अर्थों में परिचारिका की भूमिका निभा रहा था। तो इससे ये पता चल जाता है कि वो एक सच्चे सेविका की भूमि निभा निभा रहा था। तो इसका उत्तर आप इस तरह से दे सकते हैं। अब प्रश्न सात, गिल्लू को किन चेष्टाओं से यह आभास मिलने लगा कि वह अब उसका अंत समीप है, यानी कि वो अपनी आखिरी जो उसका टाइम था वो उसे कैसे पता चल रहा था। गिल्लू ने दिन भर कुछ नहीं खाया। लेखिका ने देखा कि दिन भर गिल्लू ने कुछ नहीं खाया है, ना बाहर गया। अंत समय में मुश्किल के बाद भी वह झूले से उतर कर एक बिस्तर पर आ गया है और अपने ठंडे पंजों से उंगली पकड़कर हाथ से चिपक गया। और गिल्लू ने अपने जो अपने ठंडे पंजे थे उससे उसने लेखिका की हाथ पकड़ ली, जैसे कि जब वो पहले मरणोपरांत स्थिति में था, जैसे जब वो आ, मिला था तब भी वो मरने ही वाला था, पर लेखिका ने उसे बचाया था। तो उसी तरह से गिल्लू ने सेम वैसे ही किया जैसे उसने पहले किया था, अपने पंजों से लेखिका का हाथ को हाथ से चिपक गया और उसने घायल अवस्था में जैसे उसे पकड़ा था। इन्हीं चेष्टाओं से आभास मिलने लगा। तो इसी वजह से इन्हीं चेष्टाओं से अब लेखिका को पता चला कि अब उसका अंत समय समीप है। अब आते हैं प्रश्न नंबर आठ पे। प्रभात की प्रथम किरण के स्पर्श के साथ वह किसी और जीवन में जागने के लिए सो गया, इस आशय को स्पष्ट कीजिए। तो इस कथन से यह आशय है स्टूडेंट की सुबह होते ही गिल्लू की मृत्यु हो गई, क्योंकि आ, उसके हाथ ठंडे हो गए थे, सुबह से उसने कुछ नहीं खाया था और अंत समय मुश्किल के बाद भी वह झूले से उतरने के लिए बिस्तर पर आ गया था और अपने ठंडे हाथ से पंजों से उंगली को, लेखिका की उंगली को पकड़ लिया था और चिपक गया था। तो इन बातों से पता चल गया था कि लेखिका को कि वह अब उसका अंत समय आ गया है और वह हमेशा के लिए सो गया है ताकि वह कहीं और जन्म लेकर नए जीवन को पा सके। तो इसका उत्तर इस तरह से आप दे सकते हैं। इस कथन का आशय यह है कि सुबह होते ही गिल्लू की मृत्यु हो गई, वह हमेशा के लिए सो गया ताकि कहीं और जन्म लेकर नए जीवन को पा सके। अब प्रश्नों पे आते हैं। सोनजुही की लता के नीचे बनी गिल्लू की समाधि से लेखिका के मन में किस विश्वास का जन्म होता है? लेखिका ने सोनजुही पौधे के नीचे गिल्लू की समाधि भी बनवाई। लेखिका ने जब सोन जूही की लता के नीचे गिल्लू की समाधि बनाई, क्योंकि वह लता गिल्लू को बहुत पस, पसंद थी और साथ ही लेखिका को विश्वास था कि इस छोटे से जीव को इस बेल पर लगे फूलों के रूप रूप में देखेगी और जूही में जब पीले फूल लगेंगे, यानी जब वसंत आएगी तो जूही में फिर से पीले फूल लगेंगे, तो लेखिका के समक्ष गिल्लू की स्मृति साकार हो जाएगी और लेखिका को ऐसे लगेगा कि गिल्लू फिर से आ गया है और इसीलिए उन्होंने और उन्हें संतोष मिलेगा। तो इसीलिए उन्होंने गिल्लू की समाधि सोनजुही की लता के नीचे बनवाई। तो स्टूडेंट्स ये थे NCERT के प्रश्न उत्तर। We hope आपको समझ आ गए। तो लाइक करना वीडियो को, चैनल को भी सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को भी हिट करना और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करना। और बाकी जो और आपके चैप्टर के जो क्वेश्चन आंसर हैं सभी चैप्टर्स के, उनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Bye students and have a good day.